केजरी गैंग के लोग तो ऐसा आपने देखा होगा कि केजरी गैंग के लोग तो दूसरे किसी को यहीं उठा लेते हैं अब देखिए कितना शरारत है कितना शरारती व्यक्ति है कि इसके बेटे के ऊपर एक यूट्योवर ने वीडियो बनाया रचित कौशिक ने तो रचित कौशिक को पंजाब पोलिस उठा कर लेगी बिंदी से अब अपने पारिवारी किसी शादी कारेक्रम में गया तो उठा कर ले गई समझ मतमामने को समझें कि पांच पर नहीं होता और एक यूट्योवर ने इसके बेटे के ऊपर एक वीडियो बनाया तो यूट्योवर को उठा ले गई और पूरा टेलीवीजन चानल चुप है इसी टेलीवीजन चैनल पर जूम उसके एंटर रोहित खुब उठाने के लिए 36 गट पुलिस आई खुब बबाल हुआ उसे बचा लिया गया लेकिन नौकरी उसकी रोहित की चली गई मेरे साथ काम किये हुए है पुराना साथी में रोहित रंजन सुधीर चाधरी के जगह पर देने करता था तो क्या एक एजंडे के तहट सुधेर चाधरी का प्रगाम कैसे कर रहा था क्या यह भी उसके पिच्छे के पर गया और उसका पूरे केरियर को डाने की कोशिश की गई रोहित को मैंने बढ़ा दी कि चलो रोहित तुम बच्छे की मेरे साथ काम किये हुए चैनल में एंकर से हमारे साथ चोटे भाई की तरह भवत्तोद रिलेशन रहा रोहित से मैंने उससे बढ़ाई दी कि चलो तुम मैं सुधेर चाधरी से तुमारी कुल्ला नहीं कर रहा हूं लेकिन तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हो और दियने जैसे प्रोगाम कर रहे हो कुछी दिन बाद उसके घर प टीवी एटीन में काम करते हैं आमन चौपरा को भी इसी तरह से राजिस्थान पुलिस उठाने आई उसके वाद नहीं ले जा पाई टेलिवीजन चैनलों ने अपने एंट्रों को बचा लिया लेकिन वहीं किसका रही मेरी इसके बात नहीं ही आमन चौपरा अभी वी काम कर हैं सवाल इस बात का है कि में इस्ट्रीम मीडिया ने महाल बनाया और एक यूट्यूबर के लिए यह दिए इस तरह की चीज़ें हैं तो फिर में इसके चुप्ति क्यूं है कि कोई सरकार ऐसी बिना दिल्ली की पुलिस को जानकारी दिये दिये और कैसे उठा करके ले गई और सोचे इस बात को महत्पून ये बात है कि जो केजरीबाल खुद आठाट वारंट पर पेश नहीं होता है उसके बेटे पर किसी ने एक वीडियो बना दिया तो पंजाब पुलिस उसे उठा कर ले जाएगी यहीं पंजाब पुलिस बेज़ेपी के नेता तेजिंदर बगगा को उठाने आई उठा कर ले गई पानी पफ से उसे पकर लिया गया चुक्की नेरेटीब गढ़ा गया तो तेजिंदर बगगा को बचा लिया गया हडियाना पुलिस ने रोक दिया लेकिन रचित कौसिक पे चुप्पी क्यों है यह इस पूरी चीज़ों को कला भी सुरुक पे समझे है कि यह लोग जो नहतिकता की बातें करते हैं यह लोग खुद तो एडियसे संस्था की समझन नहीं पेते हैं और रचित कौसिक को कोई और रचित ने क्या वीडियो बनाया और त्यों के साथ ऐसा इस चीज़ को समझना بहुत ज़रूरी है और तरहीं देखिए पनजाब के एक महीने का किराया दिली सरकार देती है और ये ट्रेड मिल है एक कमपनी की जिसके मालिक हैं पुलकित केजरिवाल घर बैठे अपने ही घर में ट्रेड मिल किराय पर दो और दस लाग रुपए महीना कमाओ क्योंकि इमांदार सरकार लेकिन कभी घमंड नहीं किया शर्ट आज भी दो साइज बड़ी ही पहना पर तो कोई और ही लड़का था अपने से दो साइज बड़ी सस्ती सी शर्ट पहना हुआ पुलकित केजरिवाल फोटो में पैर दिखने ही रहे लेकिन I am damn sure सरजी की तरह चपल ही पहन कर आया होगा अगर आप सोच रहे हैं कि स्टूडेंट ही तो है चाहे IIT दिल्ली म नहीं क्यों ना पढ़ता हो तो आपको बता दें कि पूत के पाउं तो पालने में ही दिख जाते हैं वो IIT पूरी करने से पहले ही 10 लाग रुपे महीना कमाता है कैसे केजरिवाल का शीश महल याद है जिसमें 80 लाग के परदे लगे हैं उसी में जिम वाली 4 ट्रेड मिल मश सोची, 4 ट्रेड मिल का एक महीने का किराया सोचो कितना होगा? 5,000, 10,000, 15,000, जी नहीं 10 लाग ये 10 लाग रुपे महीने का किराया दिल्ली सरकार देती है और ये ट्रेड मिल है एक कंपनी की जिसके मालिक हैं पुलके केजरिवाल, घर बैठे अपने ही घर में ट्रेड मिल कि हो क्योंकि इमाद अब सोची यह केजरी का बेटा है और रचित ने बड़ी अच्छी बात कही हुई है सस्ती सी सट पहले हुए पुलकित केजरी बाद अक्सर मैं कहता हूं कोई सलाह नहीं देता तुम बॉने आदमी हो तुम्हें 38 नंबर के शाट आती है 46 नंबर का क्यों पहलते हो यह देखिए रागव चड़ा चड़ी के शादी में यह पार्टिसिपेट करने गया था वहां पर और वहां एक शादी में गया हुआ है इतने ध बदले 48 नंबर का शाट पहले और बिल्कुल न कोई बेंट न कुछ कुछ नहीं बिल्कुल ऐसे ही कि सिंप्लिसीटी दिखाने के लिए तो क्या केजरी अपना विकल्प इसी को चुन रहा है और इसके सच पर एक वीडियो बनाया तो रचित कौशिक को पंजाब पोलिस ले जाया गया ऐसे ऐसे कितने वीडियो पाराओं ने देश के ग्रिह मंत्री के खिलाब बनाए संसनी बाजों ने कितने वीडियो इस देश के पढ़ान मंत्री के खिलाब बनाए इस देश में पूरा इको सिस्टम सालों तक किस तरह से गुजरात के मुख्यमंत्री खिलाब और कि अड़ियों बनाने के कारण और चुकी बीडियों चोट मारा के लिए तो बहुत वीडियों बनता है क्योंकि बेटे पर चोट है बेटे का पॉलिटिकल करियर जो समारने की कोशिश केजरी कर रहा था उस पर चोट मार दिया इसलिए रचीत को अरेस्ट करके डराने की कोशिश की गई तब यह है कि क्या इस देश में सिस्टम कुछ है दिना वारंट के या फिर इस मामले में दिल्ली पुलिस या दूसरे राजी की पुलिस की कोई जीमिदारी नहीं है या फिर यूँ कहें कि चाहे आमन चौपरा हो चाहे राजी रोहीत रंजन हो ये सब चुकि नोडा या गाजियाबाद में थे तो प्रेसर बन करके यूपी पुलिस की या फिर योगी आधितनात के दवाब में चीज़ें हो गई और चुकि वो बड़े चैनल में काम कर रहे ते इसलिए ऐसा हो गया क्या सरकार जो अपने आपको कर दिया आम आदमी के हैं कि उसको वो आम आदमी इतना खास है कि उसके खिलाप कोई कुछ नहीं बोल सकता तैजंदर बग्दा ने बोला तो पंजाब पुलिस उठा जब से पंजाब पुलिस केजरी गैंग के पास आई है तब से यह नेरेटिव इस धंसे डराया जा रहा है यह खतरनात खेल है जो कि खुद एडी के समन पर पेश नहीं होता है उसका यह खेल बहुत खतरनात है